विद्यार्थी मित्रो आपणे वार्था कार उमाशंकर औने एकांके कार उमाशंकर नी वाद करी चुक्णल गाशियें बच्च मने गंगोत्री ना कभी उमाशंकर्णी वाद करवी हती रही गरू पर आजे UPSC ना एक विद्यार्थी नी विननती थी सप्तपदी विशे आपड़े वाद करीशू परन आरंबी हुँ एक सपष्टता करीदेश के सप्तपदी नी आवाद हुँ डक्टर रमेश ओजाना काभ्य संबित पुस्तक माती तमारी सामे करीश कारण के एवने सरफ सरीते वाद करीशे अन्य हुँ इच्छू के एवाद तमारा सुद्धी पहुँचे उमाशंकरे केटलू लग्यू अपने अश्रित है कि एक व्यक्ति एक जिन्दगी मां अठ्रू बतू काम करी शके यह वो प्रश्न था साथे साथे राज किये रीते पन जे सक्रिय राज्य सवाना सभ्य कटोपटी काड़े पन जे मुंगा नोता रहा जे टागोर नी शांती निकेतन होई कि गुजरात ये नसे जे वाइस सेंसलल तरीके पन काम करता है तो शिक्षन ना ख्षेत्रे चिंतन ना ख्षेत्रे अनुवाद शाकुंतल जेव अनुवाद ने उत्तर राम चरित जेव अनुवाद एमनी पासे थी मले अखो एक अध्यन जेव अधभूत संशोधन जेवने करू होई वार्ता एकांकी निवन दोग पुराणों मा गुजराहत जेव एतिहास दी नजीक जतुपुस्तक होई के कभीत तातो यमनी पासे थी अधहां कमले औरी 1503 मा विश्वसान्ती ऑं इसोघ्तरी मा गंगोत्री 1149 मा निशीत जोने ग्णानकमीट पुरस्कार माले ओगनीसो ने 68 मा ओगनीसो चुम्मालीस मा प्राचीना, 46 मा आपित्य, 54 मा वसंत वर्षा, 65 मा माप्रस्था, 67 मा अभिग्न, 11 मा धारा वस्तरव, 11 मा सत्त पदी अने पछिती आ बधी कविता, समग्र कविता दरीके 11 मा बार पड़े, तो आवा उमा शंकर, अटला पट पर जणे काम करू भई, एनी सब्त पदी थी आपने बात शरू करी शू, जेदी करीने, तमने जे जोईये छे, ए तमने मले दिरुबई ठाकर कहे छे, सत्त पदी मा मुकेला साथ काव्यो, कवि उमा शंकर नी परिनत प्रग्नाना फळ जेवाचे सातेई मा पंखी मेलो अने शोध ए श्रिष्ट जे, साचा कलाकार ने पोतानी कलाथी कदी संतोष थाई खरो, शोध मा साची कवी ता न मल्यानों विशाद कवी प्रगट करे छे, उत्तिकट अने आर्थ स्वरे अस्तित्वमा छुपाय और प्रगट काव्यों ने शोध ता उमा शंकर पूछे छे, गर्भुमा रहेला बालकनी बीडेली आँखो माताना चहरामा टमके, मारा अस्तित्वमा एम काव्यों चमकतु तमें जोईू छे, काव्यों ना अंतर्गत सम्वेदनने सचोट कलपन मा ए प्रगट करे छे, पछीनी पंगती मा कहे छे, कविता आत्मानी मात्रवाशा, मौन नो देह, आसव अस्तित्वन, स्वप्ननी चीर छवी, क्या छे कविता, कविता विनानाद, कविता वगर्नो जीवन, केवो वेदना मैं अने व्यर्थ छे, ए सुचवती पिली जाम्बूना व्रुक्ष साथे नी तूलना, केवी तो आवे मैं अने अदभूत छे, एने जाम्बू आएवा मने आसु, वध्यो ने फड़ो ए, वध्यो फासु, और जाम्बू ने आसु नो तथा आसु ने फासु नो अर्थक्षम प्रास, काली मेडवा कातर ने, कवि ये सहज रीते मेड़े वो छे, पचितों व्रुक्षने तड़काती रंगतो प्रभू, नव परिणित युगल, सहस्र जोजन दूर थी आवेल पंखी नी मुलाकात, पोताना जिवा अन्रोमेंटिक नी सामें आँख मिचकारता तारा, बालक नो खिल-खिला अठास्य, जेने कवी पोतानी कवितानो शूब चंद कहे छे, ए बदा क आप्य उदभावक पदार्थो नो आनंद माणवानो के पहली पंख्ती मा कहुतें, पुष्पो साथे वात करवानो समय रहो नहीं, एवो समय जे सवंदर्य अनुभूती साधी आपे, चैतन्यने आख माथी रेलावी शब्द चंद पर सवंदर्यनी सेर उपसावे, कवी आ आक्षनार्दनी शोध मांचे, छेले रस्ताना वणके मोटर्नी रोष्णिये अजवालेलो कन्यावनों जुन्ड पढखेना व्रुद्धना विस्फारित नेत्र समक्ष, अने ए समक्र चित्र कवी नी दृस्टी समक्ष प्रगट थाईचे, कन्या सरजन्नों प्रतीक चे, क मारी कवीतानी नसोनु रुदीर, त्या कवीनी कवीतानी शोध वधारे उत्कट बनेचे, आख्षु काव्य चिंतनना भार्ती मुक्त, अन्य काव्यों मां आवता सुत्त्रों थी अलिप्त रहिने, सुन्द काव्यों मैं प्रतिरुपो द्वारा कवीना आत्म सम्वेदनने प्रगट करे छे, उमा शंकरनाद नहीं, गुजराती कवीता सहित्यमा, कवीता विशे लखायल काव्यों मां आव माग मुकावे एवी रजना छे, कवीतानों जीवन साथे सम्वाद न बंदाए तो कई नहीं, पर कवीता अन्य जीवन बंने माथे सम्वाद एतले के लई ल एमा कवी मन रुदै सहीत समक्र व्यक्तित्वनी विशीरन तानों हनुभव करे छे, आज सुधी प्रेम औने माधूर्यनी छोळ उडारता कवी नुँ अवाज, आ निश्चंद पुद्गार मा तरडातो होई एव आपनने सम्वादाई छे, वसंतनु आगमन रोमांच कारी तो ठिक, सहेज आनंद पन नथी उपजाओ तू, चिडाई जही ने कभी कहे छे, कौन बोली, को की लाके, जाने स्वीच आफ करी दाओ, तरु घटामा गाज तो आ बुलबुलाट, कुद्रतना शु रेडियो नो सांस्कृतिक को कार्यक्रम, चांक बंद करी दाओ, शु कर अगावना जेवो प्रकृति साथे कभीना रुदैनों मेल लई, हवे आ यंत्र युगमा नथी रहो, बलके नगर संस्कृति ये कभीने प्रकृति थी साव अलग पाड़ी दिदाच, आ उद्गारों नो काकु विवीद लई घटकों मा घुथाई ने करूं असर निप अविशम परिस्तितिना जंपिंग बौड पर थी कुदी ने कभी व्यक्तित्वनी शत खंड तुटीत एक ताना कारणों विश्लेशन करेचे राग द्वेश भैथी चिन व्यक्तित्वने प्रेम द्वारा एक केंद्र करवाना प्रयत्न सफल थशे चैतन्यने वैशाखी लू स्वाहा करी जाए ए पहला रुदैन्याई धवक एने बचावी लेशे के क्यां ए शंकाय कभी खिन छे चिन बिन छे 1926 माज श्रीदरानी आठमों दिल्ली पान रचे शे अने गुजराती कवीता एनों पडखु बदले शे रितता चिनता निराशा अने विशादनों सूर काडती आधुनिक गुजराती कवीता लगबग आज गाहा मां रचावी शरू थाई तेती उमाशंकरनी आखुती गुजराती कवीता नूं एक वडांक बिन्दुपण बनी रहे शे उमाशंकरे बाशा लई अने छंदना प्रयोग परत्वे आधुनिक लढ़न ओतानी रीते विक्सावी शे परन्तु तेमनी जीवन श्रद्दा आधुनिको करता जुदी छे ए डेखीतु छे चिन्न भिन्न छू ए रचनामा सुर्य परनी वादली नी जें चिन्न व्यक्तित्वनू सम्वेद आवी ने चाल्यूबववद आ दिरुवई ठाकरनी वाद आती रमेश ओजा मारा M2B कॉलेज ना प्रिंसिपाल अंगरेजी ना बहुझ मोटा विद्वाद पन गुजराती साहित्यमा पन अधिकार भावे एमने लग्यू छे रमेश ओजा कहे छे 156 वर्ष विश्व शांती ना कविये पोतानी काव्य यात्राना पचास वर्ष ए वर्षे पुरा करया त्या दूर थी मंगल शब्द आवतो ए गानार उमाशन कर ए शब्दना अनसारे अनसारे स्रुस्टिना संदर्य पीता अने पीवडावता अने उर जहरणने आप मेले वेवडावता गुजराती कविताना नव प्रवाहोने दोरता आवे छे एमा वच्चे जराग निरंजन भगतनी कविता नवी कवितानों सुकान हवे पोते संबाली लेशे एवु जणाई छे बावन त्रेप्पन मा कवि उमाशंकर वसंत वर्षा आपे अने गया वर्षो तथा रहा वर्षो नी वाद करे पाण त्राज वर्ष पचै आ और कवि छिन भिन छु एक आब्यमा गुजराती काब्यमा उमाशंकर द्वारा जाने नवो अवाज अने नवो मिजाज प्रगट कर्या आज अर्सामा सुरेश चूर्शी पन चिन बिन छूमा संबलातो अवाज अने एमा पमातो मिजाज व्यक्त करवा मांडेला पण उमाशंकर नी कभी तामा जेवो आवाज संबलायो एवोज एने कभी अने विवेच गोर्नु त्यान खेंचु ततकार एना उग्र तिव्र प्रत्यागाद पड़े उमाशंकर एटले जीवन मांगल्यना उदगाता एवो समीकराण बदा मांडी बेठा आता एम ने चिन्न भिन्न छूती ए वधारानों विशेश आगाद लाईग। श्रद्धा लोप नो आगाद व्यक्तित्वनी विचिन्न तानों तिम्र सूर व्यक्त करतु आ कावे वाँची ने विश्ण प्रसाद त्रिवेदी उपरांत बिया गणानी भुरकुटी चड़ी ग साही त्यमा चर्चावो मंडा है। आ समय चर्चावो थती हती आजनी जेव जड जम्पी गया एव नतो। चिन्न भिन्न छूती एटले के पोतानी कावे यात्राना पचासमा वर्ष्थिश्रू उमा शंकर पोतानी कवितानू सुकान फेरवता हाता। शू एमकरी ने एगुजराती नवी कविताना करणधार बनवा तरफ गती करता हाता। आ प्रश्ण ना उत्तर पच्छी ना त्राण वर्ष्थ सुधी नती मोडता। ओगणी सो ओगण साइट मा एमने सत्त पदी कावे शलू खलानू बेजू कावे शोध प्रगट करी। त्यारे पण अप्रश्णो रहाज। पुष्पो साथे वात करवानों समय रहो नहीं। ए स्रिकारवा छता ए पुष्पो मां शिशुओना कल हास्य मां औने तरुनी ओना आशा उल्लास मां पोतानी कवितानों उल्लास शोधी रहेला। ए त्यारे पुण जणाईशी। एमनी शोधने संदर्यने मार्गे, मांगल्यने मार्गे ठरवा ठेकाणू मल शे, कि छिन बिन्नतानी अनुभुती कवि जेतनाने वधू व्यापक करीते घेरी वल शे, औने ए रीते एमनी कवितामा नवी धारा प्रकट शे, एवा प्रश्णों पान त्यारे घणा ने थाय पन त्यार पच्छी उमाशंकर पासे थी आ धाराना काव्यन्न माया बीजी बाजु कवितामा नव प्रवाहोनी नानी नानी सर्वानियों विवीद दीशा माथी गुजराती कविता कवी ओयवे उड़ावी अने सुरेश जोशी नी कविता अने तेथी विशेश एमना कविता विचार माथी प्रेरण अने प्रोथसाहन सवय मेड़िया पन चिन्न बिन्न छूनू महत्व व्यक्तिक तरीते उमाशंकर नी काव्य साधनामा एक नव प्रस्थान आकनारू बनी रहेज एम सत्तपदीना साते काव्य जार उपलब्द थाए त्यारेल कहवानू थाए पोते मेडवेली, केडवेली, प्रतीत करेली आस्थावनी फेर तपासनी भुमीका छिन्न बिन्न छूती रचाई छे अने त्यार पच्छीना पूरा 25 वर्ष एमने आ प्रक्रियामा पोतानी जातने संडोवी छे एना परिणामे ओगणी सो एक्याशीमा आ धाराना सात्यत्यमा लखायला सात काव्यो सप्तपदी शीर्षत थी एवो आकनने आपे छे आम समय व्यापनी द्रुस्टिये पाण सप्तपदी एमनी कवीतामा सीमा चिन्ह रूप गटना छे अई आ काव्योना विशई परत्मे विचार करवानूं आपडे मोटे भागे विचार्यों शे सप्तपदी वा उमा शंकरे प्रयो जेला लाई उक्ती लढ़ान अने उपमा रूप को विशे स्वतंत्र वात करी शकाई एक वात नोंधवी पड़े के उमा शंकरनी कवी प्रतिवाना उत्तम उन्वेशो एमना देर्ग काव्यों मा वदारे जोवा मले चे आवा काव्यों मा एमनू भाषा कर्म पन उद्दात ताथी रसाय रूचे चिन्न भिन्न तानी आत्माने विक्षुप्त करती अनुभुती ने पगले एमने ए लुप्त श्रद्धानी पुनह प्राप्ती अने प्रतिष्ठा अर्थे जे शोध आरंबी एनी रूप्रेखा एमने त्यार पछे थोड़ा समय प्रसिद्ध थयेली शोध नामनी कवीतामा आपी अने सत्पदीना सात्मा काव्यनों जे उप्सहार थाई छे ते पंखी लोक ना अन्ते कशिक नकर प्राप्तीने बदले आत्मानी आंतर प्रतितीनों ध्वनी व्यक्त करता होई एव आपणने जणाई छे अवे धूर थी आवता मंगल शब्दने सांबलवा कान सर्वा करवाने बदले शब्दना सर्व कोई प्रपंच ना अन्ते शब्द करता पण जे सवायू छे ते मौन माज जीवनना बदाज अर्थनी ट्रतिती जाने के थती होई एव लागे छिन्न भिन्नता एव माशंकर्नों स्थाई भाव नथी एक तबक्को छे फेस छे अने सत्त पदीना प्रथम काव्यों मा एनी तिव्रतम कोटिये व्यक्त थया पछी विवीद काव्यों मा ए सतत द्वनीत थतो रहे छे पण एम थता एमनी जे प्रतिती ओछे एमने सतत संभार्ता, संकोर्ता, द्रटावता जता ए आगल वजे जाई छे अने एम आगल वद्ता वद्ता जीवनमा व्यात विरूपता, विततत ता, विच्छिनता औने जीवनमा पोशेली, सेवेली, प्रतिती ओ वच्चे तुमूल आंतर द्वन्द अनुभवता आगल चाले शे एटले सब्त पदीना काव्यों नो उपर तरियावतो ध्वनी, आपनने एम मानवा प्रेरे के छिन भिन्न छू अने एने पगले सब्त पदीनी सात रचनाओ द्वारा नव चीलो आंकवा करता वदू तो आपना आ प्रधान कवी नी कवी तरिके एमज मानवी तरिके नी श्रद्धा अने प्रतितीनो ए एक उदगार जिने आपने मैनिफेस्टों कईये शे ए बनी रहे शे चिन्न भिन्न छू मा व्यक्त थायल विछिन्न ता व्यक्तित्वनी विश्षीरन ता अने तजन्य निर्वेद नो आवोस्पष्ट अने सबल गोश गुजराती कवी तामा एना पहला संबलायो नोतो एटलू पन नोधुव पड़े संदर्यना उपासक अने एमाथिज कवीतानी प्रेरणा पामनारा कवीने चिन्न भिन्न छूनी मनो दशामा जारे पोतानी प्रकृतिनी ज रामायन मंडाये चे उलागे त्यारे ए आक्रोश पुर्वक कोकिलाना गलानी स्विचोफ करवा तैयार थाय जाये चे प्रकृतिना कोई तत्वो एनी प्रसन्नता के प्रेरणाना उपादान बनी शक्ता न थी उन्नमत तानी आये एवी क्षान छे जरे आज सुधी व्यक्तित्वनी एकता अखिलाए आज सुधी श्रद्धा रूपय जियर रुदैमा पोश्यू ए बद्धू मन मनावानो जाने एक प्रपंच एक मेक बिलिव हतों ए मानी लिदेली एकता आजे क्षत विक्षत थाई शत खंड विखेराई गई शे मनुष्य व्यक्तित्वनी एवी संकुल गटना छे जिमा राग, द्वेश, भई, वगेरे पन व्यक्तिने एनू पोता पनू प्रतीत करवामा सहायक बने एपने नी आत्म संग्या आइडेंटिटी ना द्योतक बने ये क्यारेक ए राग, द्वेश ना रस्तेज प्रेम धर्मनी दिक्षा पन पामी शकाये पने प्रेम ना कखग गनी पोता ने कशी समझ नथी पड़ी एम आ कभी माने जे कारण प्रेम तो अनेक रूपे, अनेक रीते पमाए, कोई पन रीते, कोई पन शर्ते ए प्रेम पमाए तो घणू, पन प्रेम, कभीता, फिलसुफी, एक अशाही नी दुनिया दारीमा राज्चती दुनिया ने पड़ी न थी दुनिया नी स्मुरुती माँ प्रेम कभीता के फिलसुफी ना मारगे चालनारा टक्की रहा हो यह बनू न थी अस अबहांता अने एमाथी जन्मतो उत्ताप जीरवो असाहिय चे इटले कभी कहे चे कभी ना व्यक्तित्वने एक केंद्र राखतू जे कई हतू ए लुप्त थायो छे एटले ए छिन्न भिन्न तानो उत्कट अनुभव करे चे पण साथे ए तत्वनी एमनी शोध पण आरमभाई चे आपने जोयो आ काव्य सब्तक कभी ना आंतर जीवननो आत्म व्रुतांत चे एटले ए जे शोधनी वाद करे ए तत्वनी रिते नहीं विग्नानी नी रिते नहीं संसारी नी जेम दुन्यवी सुखनी शोधनी तो नहीं जे विच्छिन होवानी तिव्र अभिज्णताथी संता पामेला कभी नी शोध एना जीवननी सार्थक्ता एनी श्रद्दानु कैंदर कभी ताज होई पण कभीता कोई पण कभी माटे सिद्धीनो नहीं पण शोधनों विशेज रेवान जो के शोध काव्यना चिन बिन व्यक्तित्व वाला कभीने तो ए आश्वासन पण काम्याव निवड़तु नदी ए पण एमनी वेदनामा वधहरो करनारी वात ज बनेश कभीना आत्मानू सत्य गणाई एवी कभीता पण जो अलब जलब देखाई न देखाई पमाई न पमाई त्या हास ताली दई जती रहवा करे तो आशान के सांत्वनानू काराण ए कभीतानू बनिशके पण एम बनवानू निमित्त तो मनुष्य पोते शे वर्षो पहला उमाशंकरे गायलू सवंदर्य उपी उर जरण गाशे पच्छी आप मेवे पन अर्धी सदी पुर्वेनू ए जीवन जुदु हतो ए जागितिक परिस्थिती जुदी हती सवंदर्यने मन भरी पीवानो त्यारे समय हतो अने आजे तो पुष्पो साथे वात करवानों समय रहो नई एवी दशार छे आ सामप्रत जागितिक परिस्थिती माँ व्यक्ती जीवनना जे हाल हवाल थाई छे एमाँ पुष्पो साथे आपनों नातो जुडाय एवु रहु छे ज क्या कभी ता कभी ना व्यक्तितों मा अनुस्यु छे पड़े दीजे शब्द मा प्रगट दथी एनों प्रगटिय गर्भु मा रहेल बालक नी बीडेली आँख जे माताना चहरामा चमके एमज कभी ना अस्तितों मा लहरातु होई एज एना आत्मानी मात्रुभाशा एज एना अस्तितों आसव जे एने आस्पासनी विश्वता विशारे पाडवामा सहायक बनी कभी ता एज कभी नी श्रगधानू मुर्थ प्रगट रूप परन्तु जगत मा ज्या सुधी ए अवतरे नहीं त्या सुधी बालकना अस्तितों आगवी ओलक्षी कभी ये पन पोतानी चेतनाना गर्भुमा धारेली कभी ता शब्द लैमा अवतरे नहीं त्या सुधी एना होवानी पन सार्थरक्ता शी कभी ता नामनों ए दुर्वा कावे पदात हजी कभी मा थी बार अवतरों नथी एटले शोधना कभी नों व्याकूल उत्सुत प्रश्न पडगाई छे क्या छे कभी ता एना सुधी पहुचवानों मार्ग दुर्गम छे कारण केवल शब्द प्रवजवो एटले तो कभी ता थाती ना थी कभी ने खबर छे केवू वारम वार बने के कभी तानी सरस्वती शब्द माज लुप्त थाए कभी ने माटे पोदानु अस्तित्व मनुष्य तरीकेनू अने सर्जक तरीकेनू परस्पर अवलम बेशे बंडे परस्परने सार्थक करना राज एने माटे केवल आ शरीर रुपी अस्तित्व नों कोई आर्ठ ना थी मनुष्य ने शरीर धारी तरीकिय आपरुथ्वी पर उत्पन करवा मा पाण ए परम सर्जक ने सर्जन नों कोई हेतु सिद्ध करवो हशे ए हेतु पूर्तिना पंथे कवी पुरसर थाई, चालता थाई, ए अर्थे कवी तानी कुद्धिपक एवी घटनावो पन प्रभुए निर्मी राखी छे पण प्रक्रुती साउंदर्य परत्वे मुग्ध भाव होई वेठेलो, विदग्ध औने परिणामे आंत्रिक संताप्ति दग्ध क्षुब्ध एव आ कवी कशाय थी प्रभावी थाई शक्तो नथी औने कवी ताने जन्म आपी शक्तो नथी एटले ज ओमा शंकर गहे छे, रेरे शिशुओनू कलहास्य मानवानों समय रहो नई, शिशुओनू कलहास्य मारी कवीतानों शुब्रचंद, पुष्वो मारी कवीताना ताज बताज शब्द, अने शिशुओनू कलहास्य एनो चंद, एटले शब्द छे, चंद पन छता क् कवियो नो, शताप्तियो विंदी ने आवतो शब्द पण कविता प्रेरतो नथी, बलके कविने एना थी प्रेरावू नथी, एमने पोती का अवाज नी कविता रज्वी छे, पोती का अवाज नी एमनी शोध छे। एमने कोईना पडगा नथी पाडवा, कहो, कथेते शानों कविये जाने छे। एवल पडगों होए, अने पडगाने पुजनारा अदेश मा गणा छे, पोताने जमात मा जोडावू नथी। आपने जोई शक्किया छे के चिन्न भिन्न छू पच्छीनी आप क्रुती, शोध, एमा कवितानी शोध, जे तत्व तह जीवननी श्रद्दा अने आस्थानी शोध छे। अने ए माटे कविनी तिप्र आरत छे, तो साथे साथे इश्वर्नी लीला मा ए आरत ने फळवानी आची पातली प्रतितीनों द्वनी पन रणक्या करे छे। जगत ना भवतिक पदार्थो पदार्थो न रहता लोकोत्तर सत्व रुपे पामवानी साधक नी शोध अने कविनी शोध लगभग समांतर जता अन्शो होई एवु उमार्शनकर नी कविता वांचता समझाई छे। बवतिक पदार्थो ना दर्शन मां जे डाइवर्सिटी अनेक ता छे प्रुथक ता छे ए आवी साक्षातकार ने गडिये कोई ए युनिफाइड रचनामा संगटी युनिफाइड पेटन मां गोटवाई जता लागी। व्रुक्ष नू कविये आवु दर्शन करू छे जया व्रुक्ष मही कशा लोकोत्तर सत्वनू एमने दर्शन थता पोते पण व्रुक्ष महीता अने ए द्वारा विश्वना पदार्थो साथे तादात्मनो अनुभव करी शके एवी शक्यताओ जुए छे। आम साउंदर्यनी अनुभुती द्वारा कविता द्वाराज आवु बनी शके। पण कविता क्या छे कविता। एम लागे छे के छिन्न बिन्न छुनो व्यग्र आक्रोष उदगारनार कवि उमाशंकर तत्व तह वास्तव वादी कवि नथी। वास्तव वाद एमनी कवितामा आयो अने गयो। एपण एक तबक्को हतो। मुल्भूत रीते कवि उमाशंकर कविता करागी एटले के रॉमेंटिक कवि छे। एनाज एक उन्मेश शुरुपे प्रगटतो आदर्श्वाद एज उमाशंकरनी कवितानो द्रूपद जीवन धर्मिता एज एमनो कवि स्वभाव। सब्त पदी मां एज स्वभाव वधारे सतत प्रतीती पुर्वक कावे भाव मां परिणामेओ छे। शोध मां उताने एक जग्याए कवि अन्रॉमेंटिक गणावे छे। पण तेक अदाच विदग्द व्यक्ती उमाशंकर माटे साचु हशे। कवी उमाशंकरतो रोमे रोम रोमेंटिक छे। अने आवाद हिरोशीमा नागासाकी अलविदा दिल्ली लखनारने मुर्दानी बूथी गुंगलामन अनू भवनार कवीना तेते कावे वाचा पछी द्रड़ावानू मन थाय। एमना आ रोमेंटिसिजम माँ हवे दार्षनिक तानू इश्वरी अस्थानू तत्व वदु प्रबल प्रगट पणे उमेरायो छे। ए वाद पण अहीं नोधवी जोईये। शोद ए कवितानी होई के जीवनना कोई सत्यानी होई। कवीने मन तो शोद एज सत्या छे। उमाशंकर मुख्यत्वे जीवन धर्मी जीवन उपास कवी छे। जीवनमा जीवननो और्थ आपनार विवीध प्रवरुत्तिवो अने परिस्थितिवो मा एमनी आस्था द्रड़ छे। एमनी जीवन आस्थानू एक मुख्य आधार स्थान दामपत्यनी भावनामा रहेलू जनायी छे। आतिथ्य संग्रहना संख्यावत्त काव्यो मा प्रसंग्न दामपत्यनी चारू गाथा एमने क्यारेक हलवी तो क्यारेक गंबीर रीते गाईचे। उमा शिनकर्नी आस्थानो आ एक सतत विकस्तो रहेलो विशेईचे। सब्त पदी काव्य शरूखला मा नव परणीत पहला शिर्षक वालू काव्य दामपत्य स्तोत्र जेऊँचे। एक रिते जोईए तो अर्ध शताप्दीनी सुधेर्ग काव्य यात्रा मा जेजे स्थानो ए एमनी कविता ठरी छे। जेजे विश्योंने एमने एमा आवर्या छे। एनू जाने आकलन करी। आ काव्य सब्तक मा फरी एक वार एपकुनराव लोकन करता होई एम जणाईचे। प्रसन्न नव परणीत युगल या स्रुस्टीनी एना सातत्यनी आशा समान छे। एवा युगलने जोई कवी तड़काने पन वदारे तेजस्वी बनतो अनुभवे छे। अने एने धरा दीसे त्रुन त्रुने पुलकित क्यां छे कविता एवो प्रुष्ण पुछनारने दृस्टी होई तो कदाज आ प्रसन्न दव नव दमपती मा कविता जडे। एनो मौन नो डूमो छुटे दमपतीनी शोध एमनो सत्य जें परस्परमा अनुभवाई एम कवी ने पोतानी शोधनू सत्य पोताना माज पामू पडे। नव परणीत पेलामा नीचे वहळाना बहळा धरामा बेखडनी छायामा तरता सरता सहलता हंस युगलने शूय सूजू खिनने चमकावी देता फफ़डाट थी उँचे उड्यू फेलाती विंजाती सफेद पांको थी अवकाश कुठ्यो तड़कानी वेल पर उगडता ए द्रश्य माथी दंपतीने प्रेम माई जीवननी शूभ प्रतिती, विश्वास अने विश्माई जागे एम कभी ने पन प्रणैनी दिख्षा एज जीवननी दिख्षा, मानव्यनी दिख्षा एवी आस्था जागे छी। अहीं आ काव्यों मा वारमवार बेवस्तु ध्यान खैंचेश, गद्य लईनी धारे धारे चालता आ काव्यों मा जहरे जहरे उमाशंकर कवी व्यक्तित्वनू रोमेंटिक पासू उमाशंकर ना कवी व्यक्तित्वनू रोमेंटिक पासू प्रबल बनेशे, क्यारे सुरम्य शब्द चित्तरो अने चारू रुदै भावोती चकित करीदे एवी काव्य पंक्तिवो अने एवी पंक्तिवोनी आ काव्योमा जराय अच्छत नथी क्यारे तो वैदिक कवीनी चारू रुचावनी रुचीरता अने लालित्य प्रगट करती जोवा मुले छे तो क्यारे एमना मा रहेलो आदर्श वादी दार्शनिक प्रबल होई त्यारे एक गद्य लईमा डड़ी जाये छे प्रत्येक पूरे पूरू एक बने तोज पूरू जामे बन्नेनु एकत्व एवी गद्यालू पंक्ति ओपन प्रवेशी जाही छे एमनी आदर्श वादी दार्शनिक्ता दामपत्यना सप्त पदी सक्षनी भाव नाने परस्परना सक्षती आगल लई जई स्वासाथे सप्त पद सक्ष केळवानू सूचन करीने विर में छे कारां आत्मा एतो राधी का अने एने साथ डग पोताना माज रहेला प्रभू साथे चालवानू सक्ष केळवू एज दामपत्यनों आदर्श होई एवू कभीनू दार्शन छे आ एक आदर्श खरो पण ए आदर्श फळवामा तो आ जगतमा अनेक अंतराई नडे प्रभू साथे तादात मनी आरत मनुष्यनी ए अभिपसा ए स्वप्नने बढगो थई सलगी न जवा देवानू भणू दुशकर छे स्वप्नोंने सलगू होई तो अंगारा तो जगतमा ठेर ठेर बड़़ी रहाजी आथे करीने आजना मनुष्य पोतानी आसपास पोताने ज भड़ो लई नश्ट ब्रश्ट करे एवुविश चक्र रच्यू छे एमा एना आदर्शवादी अर्मानोंने अलपाई करमाई जवासिवाई भग्याज बिजो कशो विकल्प मले उमाशंकर विराट प्रणैना कभी उमाशंकर नू स्वप्नोंने सलगू होई तो एक आव्यमा जे दर्शन छे ए मनमंतरों थी मनुष्य जे आकांशाओ जे आदर्शों सेव्या एनी पुष्टी तुष्टी अर्थे जे संस्कृती सिद्ध करी एनी आचेली अर्धिक सदी माँ ए जाने के वोली मांडी ने बैठो होई एनी साम्यावाद चे चारे तरह दुरीत नों दावान अल प्रगटियो छे दुर्जित तानों प्रबल प्रभाव सर्वत्र व्याप्यो छे त्या सज्जनों नों अवाज लुप्त प्राय थतो जणाए सज्जनों अकिंचित कर सर्वनाशी बजार मुल्यो नू डाकलू बजी रहे सुजन्तानी सेर प्रेमनी सरवाणी सनसनी रहे द्वेशनी ज्वानाव बच्चे स्वप्नों ने सलगू होई तो माँ मनुष्यना संस्कृती प्रयाणना इतिहास मा थी छेली सदी दोड सदीनों गालो जुदो दार्वीने जोईये तो आटलाक वर्षों मा मानसे शीशी उत्थल पाथल नथी जोई अने छेला थोडाक वर्षों मा जे विनाश लीला वकरी एतो अभूर्त पुरुआ आपना आज समय मा वब्बे विश्वयुद्धो लडाया परिणामे मनुष्यनों नेर मानुष्करन डी हुमनाईजेशन थयो मानस पोताने पोतान अजाने लागियो पोताना परिचीत परिवेश मा एजाने के पारपो होए एव एने लागियो एनामा एलिये नेशन एकलतानी भावना जागी मुल्यों माथी आस्था माथी शवद्धा डगी गई चीवननी व्यार्थता वितत्था अनुभवी अबद्धु युद्धोनी विभीशिकाना दुष्परिणाह रूपे थव। विखसी पण जेने केंद्रमा राखी ने अबववदिक प्रस्थानों थाया एक केंद्र रुपसामान्य जन्द कारिगर मजूर खेडुद एनों शो जैवारो थेओ एतो हतो त्याने त्यां जरो कभी कहे छे कि आपनी संस्कृती बदू स्वाहा करी जनारी संस्कृती छे एनी निक्रुष्ट कक्षाए भोग प्रिया कंज्यूमर कल्चर बनी गई छे पण ए प्रक्रियामा संस्कृतीनों जे जीवातु भूत तत्व गणाय एतो स्वाहा नती थेई जतुने ए जोवानी कोईने फूर्सद रही छे खरी अती उत्पादन केंद्रिया संस्कृतीनों मुद्राले खच्चे स्वाहा एनू परिणा कभी कहे छे खुब जे खाना राते खोवाएला खुब जे बुद्धी सचीत चेतना नो लकव एने खुब जे संपन अगाद एनो खाली पो अपंति वो वांचता भरत्रु हरी सांबरे भोगवादी संस्कृतीना भागे बदूज भोगवी लिदा पछी शेश खाली पोज रहे भोगवादी समाज मा शरीर नो मोटो महिमा शरीर एज भोगवादी नी श्वद्धा एज एनो धर्मा शरीर ने शरीर मा होमनारी आवी संस्कृती मा अड़ी अक्षर ना प्रेमनु स्थान क्या ही नहीं अने प्रेम रिक्त जीवन एटले समवाद रिक्त जीवन एना एवा आतमा गोंगलामन अनुब्रोवे छे। आतमा गोंगलामन अनुब्रोवे छे। आतमा गोंगलामन अनुब्रोवे छे। आतमा गोंगलामन अनुब्रोवे छे। दुरीत तुँ आश्चर्यकर अनिवार्य माध्यम मारा जीवननुब्रोवे छे। मने सुगठी आश्च थुडाक स्वपनों जरूर टकी शक्षे सलामत हवे। स्वपनोंने सलगू भोईतों मां। आपणे आगल जोयू छिन भिन्नतानी वेदनाने व्यक्त करी त्यारे पन कविये आत्मसंग ने आइडेंटिटी ने अक्षत राखनारा तत्व तरीके राग भाई द्वेश दूरीत नों स्विकार कर्योगत। अई फरी दूरीत ने मनुष्यना होवा पणानी एक अनिवार्य शरत तरीके स्विकारे छे। अने सूचिवे छे मनुष्य दिव्यन थी एटले ए मनुष्य रही ने उतानी आकांक्षाव, अभिपसाव, स्वप्नोंने साकार करी शके। जागतिक विशमताथी प्रभवेली तिम्प्र वयकतिक वेदनानी वाणी सब्त पदीना एक पछी एक काविमा आगण वधती वधूने वधू विस्त्रुत दार्षनिक भुमीकाय पहंचती जोई शकाई छे। आविदार्षनिक भुमीकानू परमशिखर एटले इश्वरनों साक्षात कार। पड़ा कवी मात्र मनीशी नथी एटले कोई रहस्य वादनी भाषामा वात नथी करता। एक कवी मनीशी छे। एटले एमनों दर्षन कवी जीवन धर्मी कवीनू जीवन निष्ठ दर्षन आधुनिक जगतनी एक मोटी करून ता एक रही के एणे इश्वरने जाकारों दीतो। विग्णाने जे सत्यों मनुर्ष्य सामे उद घाटित कर्या मनों विग्णाने पन एने जे द्रिस्टी आपी एथी इश्वर एने माटे कोई आदर्ष न रहो। प्राप्त करवा इश्वर ने तो नव दार्ष नी कोई निच्चे जिवाये मृत जाहेर करो। आम मनुष्य नी पोता नी आत्म संग्न्या लुप्त थाई साथे इश्वर नामनी भाव संग्न्या एनी ओड़क पन एने गुमावी। संतो ये एने नेती नेती कई उलखायो। पन एने तो आ आ ने आ ने के निराकार केवाथी मुष्केली वधी जवानी हाती। इश्वर सा सक्षात कार्मों एक मार्ग संतो योगी ये चींद्यो। चाले आवो। तितिक्षाना पंथे वळो। यात्राना अंते एने मलो। कभीने आ जन्मारानी खेप दर्म्यान मार्ग मां पढ़े पढ़े स्थाले स्थाले एना स्वत्व दर्षननी प्रतिती पामवी छे। अंते ए जो नमली शके तो इश्वर पन एटलो अधुरू। पीछो कावे मां कहे छे। पचिती जे सापडे ते पूरू अगाव मल्यू नहो। तो ते यात्रापत उनों एटले एटलो अरे तु जो प्रभू सर्वग्न, सर्वशक्तिमान होई, सर्वनों सर्जन हार होई, तो शरीरधारी ने, शरीरधारन नी मर्यादीत अवदीमा एनी ओडखान थाई जवी जोईए। खाली हाथे आया, पड़ खाली हाथे जव नथी, अम्रुत पारावार तटे बैसी ने तर्षया इश्वर नी अजब स्रुष्टीना एक एक अंग मां थी, एक एक स्त्रोत्र वहीने तो आकारावार बने छे, अने एक एक वस्तु साथे कभी जाने के गर्वनार थी जोडाया होई, एम कहे छे, म्रुत समों चिरंतन जीवन थी दबगतो, कभी नी आस्था छे, कि इश्वर पीछो, क्या ही शरीर बाहिय करवानों रहतो नथी, आ व्यत जगत, एमा विलस्तो प्राणो द्रेक, एज इश्वर नूरू, अने मनुष्य, इश्वर नू श्रेष्ट सर्जनत नहीं, एनू पूरक अंग, एना विना तु अपंग प्रभू, एक लो तो तारा विना मानव पीछो, कवीनी इश्वरी आस्था करताई, एमनी मानवी आस्था वधारे प्रभाल छे, पुष्पना मीज साथे वावतोतु प्रभू स्वप्न तारा, तरुनीना स्तन्यमा धरावतोतु प्रभू अर्मान तारा, एक एक मानवी तारी आशा वनो अंकूर, पन इश्वरी आशाना अंकूर समा मनुष्यनी साम्प्रत स्थीती तो एवी छे के पोतानूत निकंदन काडवा माटे जाने के तत परवनों छे एम थाय तो तो इश्वरनू निकंदन पन निकली जाए पण परम आस्थावादिया कवी अवतार वादी विचार धारामा अश्वाशन सोधे छे पीछो कावियमा के छे विश्वनी कुल वेदनानी तने जान छे तोज एक तारावी ना बिजु कोई ना ए सही शक्री ए वेदनानी जान प्रमान मेलवीनेज गीता नों कृष्ण बनी मनुष्य जाती नी ज्यानी दूर करवा आयो के एक्रूस परक्मान चड़ियो जे हाथ हायो ते सभर जीवन नहीं पण अर्दम्रुत्यो जीवतु मोध कॉलरीज जेने लाइफ इन डेथ कहे चे एना जीवत जीवन जेमा केवल नारकी वेदनाज वेंडार्वानी रई जगतमा सवंदर्य नो मैत्री नो इश्वर नो इनकार करनार कॉलरीज ना व्रुद्ध दर्या खेडूने पणा शाप बार वेंडार्ता वेंडार्वें जीवता मोत नुदर्शन थायेलू आवा जीवता मोत करता अचेतर नू अस्तित वसारू कवी मृत्युक्षण मा कहे चे मरे चे मरे चे मरे चे रात दिन पूर्तु मरता नथी आवड़तू मान वीने वास्तविक्ता नी आवी तिप्र सभान ताये चिन बिन्न तानो आचको प्रेरो हतो एने अजंपो कहो खालीको कहो एग्जिस्टेंशल एंगविश कहो उमाशनकर एक तबक्के एना ती घेराया चे गुंगलाया चे पणे गुंगलामने सर्जेलो मौन नो डूमो तोडी स्थीरता दीरता प्राप्त करी ए आस्थानी पुना प्रतिष्ठा सिद्ध करनारी द्रुस्टीनू सब्त पदीमा आलेखन चे मृत्यू क्षाण मां कभी कहा चे मृत्यू भरो भरो आ आखो नो खाली को मृत्यू कणस्तो आहया नो अजम्पो मृत्यू तबक्तो आ जीवन नो अंधा को एतो छेज पंशू त्या आटकी जवू एरी ते सरजायली रिक्तता शुन्यतामा उमाशंकरनो आश्वासन दार्षनिक आश्वासन छे खाली पानी वीरतीनी अनो भुत्ती साची पन त्या आगल आटकी जवानू नधी आपणे जोयू के चिन्न भिन्न कभी व्यक्तित्वनी शोध हती एनी डगमगी गयली श्रद्दाने टेकववा कोई आश्रे स्थाननी कोई आधारनी व्यक्तित्वने एक केंद्र करवानी अंतर ना खुणे खुणाने व्यापी वडेला खाली पाने खसेडी प्रेम जिवा कशात अर्थ पूर्ण साक्षात कार्थी रुदईनी रिक्त ताने भरवानी खाली पानी आ अनुभूती एक कोई एकल दवक्कल व्यक्तिनी नथी एतो मानस मात्र नी वेदनानो विशयी छे एने भरवा जुदा जुदा मार्गो जुदा जुदा लोको लई शके पण कवी नेमन जीवननों अंतिम विधायक मुल्य एटले कवी ता एज एमना जीवनने और थापे एज एनो धर्म एज एनी आस्था एज एनी उपासना एज एनी शोध पन सांपरत परिस्थिती मां मनुष्यनों समवेदना तंत्र चाने पक्षगार थयो होए एवो बुठु जड थाई गवजे एटले आ बुठी इंद्रियों ना सामान्य धर्मों द्वारा कवी तानों प्रभाव नहीं जीलाए सामान्य भाषा लगती पड़ी गई छे एकोईने प्रभावित करीशकेम रही नथी परिणामे आधुनिक कवीने एवी निर्वरांती अनुभवाए कि एने आ कवी तानो शब्द प्रपंच पन व्यर्थ लागे, क्यारें एम कहवा माटे एने शब्द प्रपंच जच करोओ पड़े ए पाची एक अलग आईल नीशे पंखी लोक नो कवी कहे छे, प्रुथ्वीना भीतरी मौन नो भास्वत उत्सव जाने स्तोत्र छोडे, प्रत्येक परोडे पंखी लोक मां अंतरिक्षे उजवाए सब्त पदीना कावियों मा भावक कवी उमाशंकरना शब्द माथी उड़ती आवी स्तोत्र छोडोनी छालके वारम मार भावक बिंजातो रहे छे बाल पन थी सउंदर्यों पीने गाता शिखेला कवी रुदैने जीवनना एक तबक के जिखाली पोडी गयो एमाथी जाने पोतानी आइडेंटिटी लुप्त थती लागी एमाथी जेजे आस्थावो एमने रदैमा पोशेली एने उथलावी जोवानो एक उपकरम आरम भायो पोते सामप्रत जगतना परिवेश थी प्रभावित्तो छे अने छता ए परिवेश माँ पोतानी आगवी ओलक लुप्त थावा देवी न होए तो कभी ये वेट अबिट कहना रा पंखी नी साथे वाद करवानों समय मेलवो पडशे पुष्पो साथे वाद करवानों समय मेलवा वगर छुटको न थी वविश नी आशा अरमान जिवाशिश वो तरुनोना स्मीत ने रदैमा जीलू पडशे वसंत नी चिठी जिवा पतंगियाने एक घडी निरखुँ पडशे चहरावना अरणव माथी डोकाय पोतानी ओडखाप्तवा क्यां छो कहवा टांपी बैठेला प्रभुना चहरानी मानसना चहरामा ओडखान मेलवी पडशे अने मृत्यों साथे पण मैत्रीनों हाथ लंबावो पडशे जीवनने यात्रामा आवता अबद्धा स्थानोय ठरता वीरमता एमनो पुरस्कार करता जे पराम महिमा वन्तु मुल्य कवी ने साक्षात कार्व करू छे एतो छे माउन एम मौनमा कवी पोतानी कोई नवी ओडख मेलवा जंखे छे मनुष्यने माता पिता द्वारा मलेली मत्र भाशा द्वारा मलेली शरीर द्वारा मलेली शरीर द्वारा अनुववायली प्रेम जेवी लागणी द्वारा पमावायली इंद्री व द्वारा समझायली, कभी ता द्वारा व्यक्त थलेली, ए आत्माना अंतीम सार्थक्यनी समझने, कभी आ रिते उद्गार आपे छे, छेलो शब्द माउननेच केवानों होई छे आ शब उमाशंकर नुदार्षन आऊँछे, the rest is silence, एउजे शेक्सपीर है करूँछे कोई पण अती समवेदन शिलकवी, आ जगत माँ व्याप्त वेदना व्यथाने समझे छे, एना थी पोते व्यथीत थाई छे, एने अभिव्यक्ति पण आपे, पण उमाशंकर जिवानी प्रतिती एवी छे, कि आ बदू अद्रूव छे, जे द्रूव छे, अचल छे, ते मन अंगल मैं शब्दने दूर थी आवतो आचो आचो सांबलेलो, बालपुण मां घर पाचर ना शैल महाश्रये अंतरमां गोप्वेलू सर्जेतनी विजैपता का समो, जे सत्य अलप जलप पोडखायेलू ते मुल्य, ते श्रद्धा, एनी पुनह प्रतिष्ठा, एनी साथे जिवन यात्रामा चालता सब्त पदी सख्य केळवानों कवी नो उपक्रम छे, आम सब्त पदी कवी मनिशी उमाशंकर नी उपास्य आस्थावानू, आस्था ओनू, एक सुधिर्ग, सांग, एउ कवीता विधान छे, जे पेला उमाशंकर अने आ उमाशंकर ने जुदा पन पाड़े छे, बाकी नाउमाशंकर नी बाद आपड़े क्यारे पच्छी करेशू